Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है तमिलनाडु में मिले 16वीं शताब्दी के सिक्के। तमिलनाडु पुरातत्व विभाग को तमिलनाडु में तिरुचेंदूर के पास पुन्नकयाल गांव में 16वीं सदी के प्रिंटिंग प्रेस और प्राचीन सिक्के मिले हैं। पुरातत्व अधिकारियों के मुताबिक उन्होंने यहां के Saint Xavier church के दक्षिण तट से 14 तांबे के सिक्के एकत्र किए हैं। सिक्कों की भौतिक स्थिति से पता चलता है कि ये 16वीं और 17वीं शताब्दी के नायक काल के हो सकते हैं। सिक्कों पर लिखावट फीकी पड़ गई है, जिसके कारण इनके बारे में सटीक अनुमान लगाना मुश्किल है। तांबे के द्वारा खारे पानी के साथ प्रतिक्रिया के कारण सिक्कों का रंग हरा हो गया है। इसके अलावा खुदाई के दौरान चीन से आयातित चीनी मिट्टी के बर्तन के अवशेष, चुंगयान जैसी धूम्रपान करने वाली सामग्री भी मिली। आपको बता दें कि 1578 में अनरिक आदिकलर ने वर्तमान केरल राज्य के कोल्लम में पहली तमिल पुस्तक छापी थी, जिसे तम्बिरान वलनाम कहा जाता है। पुन्नकयाल में इसी काल के एक प्रेस के अवशेष मिले हैं। थमीराबरानी नदी के मुहाने पर पूर्वी तट पर स्थित पुन्नकयाल बस्ती को प्राचीन काल में मत्स्य पालन का मोती कहा जाता था। आगे जाकर यह नदी मन्नार की खाड़ी में विलीन हो जाती है।